राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान के योगा टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम में मैं doctor Pawan Kumar Chauhan, senior executive officer, मेरे साथ पतंजलि विश्वविद्यालय से परम श्रद्धेय गुरुजी मौजूद हैं। मैं योग के विषय में जो बहुत ही महारत हासिल जिन्होंने किया है देश विदेशों में, विश्व में जिनकी ख्याति है, योग का परचम जिन्होंने सारी दुनिया में लहराया हुआ है, आज मैं उनके साथ में हूँ। मैं उनका स्वागत करता हूँ। बहुत बहुत स्वागत है गुरुदेव आपका इस कार्यक्रम में। योग के विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
योग एक जीवन विज्ञान है, जीवन जीने की एक सुंदर कला है। योग के रास्ते से व्यक्ति शारीरिक रूप में, मानसिक रूप में, बौद्धिक रूप से, सामाजिक रूप से और औद्योगिक रूप से सारे जो जीवन के आयाम हैं उन सब में अपने आप को स्वस्थ, प्रसन्न, मजबूत रखते हुए अपने लिए और समष्टि के लिए, जगत के लिए, सबके लिए उपयोगी सिद्ध हो जाता है। तो योग उस विधा का नाम है, एक प्राचीन हमारे ऋषि मुनियों के द्वारा खोजी गई एक अत्यंत जीवन की गहन प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम सारी समष्टि में सौंदर्य बिखेरते हैं।
स्वामी जी, आपने राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान का ये कार्यक्रम जो योग शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम है, योगा टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम, ये जो कार्यक्रम है, जैसा कि आपको बताया और आपने देखा कि ये प्रोग्राम उन सभी के लिए है जो योग शिक्षक बनना चाहते हैं, क्योंकि एक अच्छी दिशा में योग का ज्ञान दे सकें, योग के सीधे आसन, योग के प्राणायाम और उनकी सही दिशा दे सकें, उनको सही मार्गदर्शन दे सकें, उनको प्रशिक्षण दे सकें, ऐसे लोगों को तैयार करने के लिए पाठ्यक्रम बनाया गया है, ताकि अलग-अलग तरह की भ्रांतियाँ जैसे लोग फैलाते हैं वो सब ना हो और एक नेशनल स्टैंडर्ड पर ये पाठ्यक्रम तैयार किया गया है। इसके विषय में आप अपनी तरफ से क्या आशीष वचन देना चाहेंगे?
मैं चाहता हूँ कि ये जो कार्यक्रम आप लोगों ने मिलकर के प्रारंभ किया है, ये फले फूले और ये सभी के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध हो। ये बहुत ही अच्छा कार्य विचार किया गया है, बहुत ही इससे सबका हित होगा। आज के इस भौतिकवाद जगत में जबकि सभी लोग केवल अपने शरीर के सुखों तक ही सीमित हो गए हैं, इस विधा से, इस जीवन की प्रक्रिया से, जीवन जीने की इस कला से लाभान्वित होंगे कि हम अपने शरीर को कैसे ठीक रख सकते हैं और उसके साथ सबसे ज़्यादा ज़रूरत है मन को ठीक रखने की, बुद्धि को ठीक रखने की। तो शरीर तो एक प्रारंभिक माध्यम है और उसका जो अंतिम पड़ाव है कि हम अपने केंद्र, अपने स्वरूप को पहचानें, अपनी गहराई में प्रवेश कर सकें। बाह्य नाम रूप के पीछे, इस दृश्यमान जगत के पीछे जो न दिखने वाली एक सत्ता है, जिसको हमारे शास्त्रों में सच्चिदानंद नाम से पुकारा गया है, वहाँ तक पहुँचे।
जी। जी।
तो ये जो आप लोगों ने मिलकर के ये सब कार्य किया है, इसके लिए मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। आप लोग इसमें निरंतर बढ़ते रहें, अपने लिए और सबके लिए अच्छा कुछ घटित हो सके, ऐसा हम सभी चाहते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि अभी आपने सुना कि ये पाठ्यक्रम बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगा उन सभी के लिए जो पूरी तरह से योग के लिए समर्पित हैं, योग में काम कर रहे हैं, योग का प्रशिक्षण लेकर के योग की ट्रेनिंग दे रहे हैं। तो एक अच्छा ट्रेनर वही होता है जो प्रॉपर ट्रेनिंग लेने के बाद में दूसरों को सही दिशा में ट्रेनिंग दे पाए, प्रशिक्षण दे पाए। तो ये पाठ्यक्रम नेशनल स्टैंडर्ड का है। इसमें पतंजलि विश्वविद्यालय से भी यहाँ के विद्वजन भी रहे हैं, आचार्य जी रहे हैं और स्वामी जी का, गुरुदेव का हमें ये आशीर्वाद मिला। मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ उनका। बहुत बहुत धन्यवाद स्वामी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।